दोस्तों, जिला स्तरीय Utkrisht Vidyalaya में कक्षा नौवीं के लिए आप 15 मार्च 2024 से आवेदन प्रारंभ कर दिए गए हैं। इसकी अंतिम तिथि 30 मार्च 2024 है। अगर आप भी अपने बच्चे का Utkrisht Vidyalaya Model School में एडमिशन कराना चाहते हैं, आप कैसे आवेदन करेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं Digital Samadhan चैनल। इसी प्रकार की जानकारियां मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। चैनल पर पहली बार हूँ तो अभी सब्सक्राइब एवं फॉलो जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आवेदन करने से पहले आपके पास में आवेदक का एक पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। उस फोटो में आवेदक का नाम और वह फोटो कब ली गई है मेंशन होनी चाहिए। इसके अलावा आवेदक का आधार कार्ड, माता पिता का आधार कार्ड, कक्षा आठवीं की शाला यानी कि स्कूल का नाम, मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी, इतनी चीजों की आपको आवश्यकता होने वाली है। अगर आपके पास में सभी चीज मौजूद है तो आप कक्षा नौवीं के लिए Utkrisht Vidyalaya Model School के लिए कैसे आवेदन करेंगे, तो चलिए चलते हैं सीधा ही मॉनिटर स्क्रीन पर और इसकी पूरी प्रोसेस जान लेते हैं। सबसे पहले आप MP online portal login कर लेंगे। यहाँ पर आपको नागरिक सेवाएं में जाना है और आवेदन में क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, ओपन स्कूल का विकल्प मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। सर्विसेज में जाएंगे, यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। यहाँ पर आपको जिला स्तरीय उत्कृष्ट विद्यालयों एवं विकास मॉडल स्कूलों में कक्षा 9th में प्रवेश हेतु आवेदन, यहाँ पर आप नीचे देखेंगे अप्लाई करने की लिंक दी हुई है। इसके अलावा यहाँ पर प्रारंभ तिथि एवं अंतिम तिथि यहाँ पर दर्शाई गई है। आवेदन करने के लिए अप्लाई फॉर्म पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ स्टूडेंट का फुल नेम दर्ज कर देंगे, स्टूडेंट के फादर का नाम दर्ज कर देंगे, मदर का नाम दर्ज कर देंगे, स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। नीचे कैटेगरी का चयन करेंगे, S T, S C, O B C, general. इसके बाद जेंडर का चयन करेंगे, डोमिसाइल का चयन करेंगे, मध्य प्रदेश के मूल निवासी है या नहीं। नीचे आएंगे, बर्थ का स्टेट चयन करेंगे, डिस्ट्रिक्ट चयन करेंगे और बर्थ का सिटी नेम यहाँ पर टाइप कर देंगे। किसी भी प्रकार का हैंडीकैप है यानी कि अपाहिजता है या नहीं, यस या नो पर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर दर्ज कर देंगे। क्लास 8 का चयन करेंगे। क्लास 8 अभी स्टूडेंट जिस स्कूल में भी पढ़ रहा है उस स्कूल का पूरा फुल नेम यहाँ दर्ज कर देंगे। स्टेट का चयन करेंगे, डिस्ट्रिक्ट का चयन करेंगे। अपेयरिंग ईयर यानी कि स्टूडेंट अभी पढ़ाई कर रहा है तो उसका सन यहाँ पर दर्ज कर देंगे। एग्जाम टाइप का चयन करेंगे, उत्कृष्ट विद्यालय प्रवेश आपको एडमिशन चाहिए या फिर Model High, या फिर आप दोनों में ही एडमिशन करवाना चाहते हैं यानी कि एग्जाम देना चाहते हैं तो दोनों का ही चयन कर लेंगे। एक का चयन करेंगे तो आपको एक एग्जाम की फीस काटी जाएगी, दो का चयन करेंगे तो आपको यहाँ पर दोनों ही एग्जाम की फीस देनी होगी। हम यहाँ पर उत्कृष्ट वाला भरेंगे तो हम यहाँ पर उत्कृष्ट विद्यालय प्रवेश परीक्षा इसमें हम चयन करेंगे। सिटी का चयन कर लेंगे और Excellence School का चयन कर लेंगे। फिर डिस्ट्रिक्ट का चयन करेंगे, एग्जाम सिटी का चयन करेंगे। अब नीचे स्टूडेंट के आधार में जो भी उसका एड्रेस है, house number, address, area, postal area, pin code, state, आधार के अनुसार ये सभी जानकारी फिल कर देंगे।
अब यहाँ मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी दर्ज करेंगे। अब नीचे आवेदक का फोटो अपलोड करना है। यहाँ पर इसकी जानकारी बताई गई है। फोटो का साइज 80 केबी से कम होना चाहिए। फोटो में आवेदक का नाम और फोटो खींची गई डेट मेंशन होनी चाहिए। फोटो का साइज सेंटीमीटर में होना चाहिए फोर इंटू फाइव। तो इसके लिए हम फोटोशॉप का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास में फोटोशॉप नहीं है तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाकर फोटोशॉप डाउनलोड कर सकते हैं। फोटोशॉप हम ओपन कर लेंगे, फाइल में जाएंगे, इंपोर्ट में जाकर हम अपने स्कैनर की मदद से फोटो को स्कैन कर लेंगे। कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एन प्रेस करेंगे, सेंटीमीटर का चयन करेंगे और विड्थ हम यहाँ पर इसकी फोर और हाइट हम यहाँ पर इसकी फाइव रखेंगे। अब जो फोटो हमने स्कैन किया है इसको मूव टूल की मदद से हम यहाँ पर इसे मूव कर लेंगे और इस फोटो को हम सेट कर लेंगे। एंटर प्रेस करेंगे। फोटो सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस प्रेस करेंगे। इसके बाद फोटो का नाम हम यहाँ दर्ज कर देंगे, जिस नाम से भी सेव करना चाहते हैं। फॉर्मेट हम नीचे यहाँ पर जेपीजी, जेपीईजी का चयन करेंगे और इसे सेव कर लेंगे। इसके बाद जहाँ पर भी फोटो हमने सेव की है उस पर राइट क्लिक करेंगे। ओपन विथ में जाकर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर पर क्लिक करेंगे। इसका साइज यहाँ पर देख लेंगे, साइज ज्यादा है तो हम ऊपर एडिट पिक्चर पर क्लिक करेंगे। रीसाइज पर क्लिक करके इसका साइज कम कर देंगे और इसे सेव कर देंगे। साइज अब हमने कम कर दिया है। अब यहाँ पर हम इसे अपलोड करेंगे। चूज फाइल पर जाएंगे, फोटो को हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, इस बॉक्स को टिक मार्क करेंगे, कैप्चर कोड फिल करेंगे, सबमिट फॉर्म पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड टू पे पर क्लिक करने से पहले हम इसका एक प्रिंट आउट ले लेंगे। इस फॉर्म की फीस दो सौ रुपए आपके एमपी ऑनलाइन पोर्टल से काटी जानी है, तो आपके एमपी ऑनलाइन पोर्टल में दो सौ रुपए पहले से मौजूद होने चाहिए। प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। आपके पास में एमपी ऑनलाइन पोर्टल है तो कियोस्क का चयन करके आप एमपी ऑनलाइन का आईडी पासवर्ड डालकर सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर एमपी ऑनलाइन पोर्टल नहीं है तो सिटीजन का चयन करके और आप अपने net banking, debit card, credit card, UPI से इसका पेमेंट सक्सेसफुल कर लेंगे। हम यहाँ पर कियोस्क की मदद से पेमेंट कटवाना चाहते हैं तो हम यहाँ कियोस्क का चयन करके आईडी पासवर्ड दर्ज करेंगे। दोबारा से हम अपना पासवर्ड दर्ज करेंगे और पेमेंट ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल कर लेंगे। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। आपको इसका प्रिंट आउट ले लेना है और आप अपने कस्टमर से पचास रुपए एक्स्ट्रा चार्ज कर सकते हैं। अगर यदि आपको यह प्रिंट नहीं मिल रहा है, आपने प्रोसीड पे पर क्लिक करने से पहले जो आपने प्रिंट दिया था उसमें आपका आवेदन नंबर मौजूद होगा। उस आवेदन नंबर की मदद से आप इस प्रिंट आउट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना Utkrisht Vidyalaya Model School का कक्षा नाइन्थ के लिए एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं। होप की जानकारी पसंद आई होगी। इसी प्रकार की जानकारी देखना पसंद है तो चैनल को भी सब्सक्राइब एवं फॉलो जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियोस में। जय हिंद, वंदे मातरम।